अगर Telangana का हर तरह से विकास हो, जिस कांग्रेस पार्टी ने इस क्षेत्र को बर्बाद कर दिया, वह अब सेवा के लिए सामने आई है। बीआरएस प्रमुख केसीआर ने आलोचना की।
चेरियाल में आयोजित जनगाम निर्वाचन क्षेत्र प्रजा आशीर्वाद सभा में बोलते हुए सीएम ने कांग्रेस की आलोचना की। उन्होंने कहा कि कुछ लोग पार्टी की नीतियों का जिक्र किए बगैर केसीआर को अपमानित करने का काम कर रहे हैं। उन्होंने किसानों के लिए आत्महत्या की स्थिति पैदा करने के लिए कांग्रेस की आलोचना की।
विधानसभा चुनाव के मद्देनजर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने हैदराबाद में Telangana बीजेपी का घोषणा पत्र जारी किया। मन मोदी गारंटी बीजेपी भरोसा के नाम से घोषणा पत्र का ऐलान किया गया।
अमित शाह ने कहा, केंद्र और राज्य में एक ही सरकार होगी तो योजनाएं अच्छे से लागू होंगी। पिछले दिनों वाजपेयी ने Telangana के गठन में ठीक से काम नहीं करने के लिए कांग्रेस की आलोचना करते हुए कहा है, छत्तीसगढ़, झारखंड और उत्तराखंड राज्यों के गठन के बाद भी कोई विवाद नहीं था। केंद्र ने इन नौ सालों में Telangana को दो लाख पंद्रह हजार करोड़ रुपए दिए गए। प्रधानमंत्री मोदी पहले Telangana के लिए येलो बोर्ड और आदिवासी विश्वविद्यालय की घोषणा कर चुके हैं। तेलुगु राज्यों के तीन वंदे भारत ट्रेनें आवंटित की गई है। कोरोना के दौरान पूरे देश को मुफ्त राशन दिया गया। उन्होंने कहा कि पानी, फंड और नियुक्तियों के मामले में Telangana के लोगों की आकांक्षाएं पूरी नहीं हुई है। अमित शाह ने आरोप लगाया कि कालेश्वरम के रूप में सारा पैसा केसीआर को गया। बीजेपी के घोषणा पत्र में शामिल प्रमुख बिंदु: धरनी की जगह मी भूमि ऐप, पेट्रोल और डीजल पर वैट में कटौती, घोटालों की जांच के लिए बीआरएस सरकार गठित करेगी समिति, खाड़ी पीड़ितों के लिए विशेष नोडल विभाग का गठन, सरकारी कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए वेतन और पेंशन जारी हर महीने की एक तारीख, धार्मिक आरक्षण हटाना, बीसी, एससी, एसटी में बढ़ोतरी, बीजेपी के घोषणा पत्र में कहा गया है। एक संयुक्त नागरिक स्मृति मसौदा समिति का गठन किया जाएगा।
पॉट मार्केट ज्वेलर्स एसोसिएशन ने अध्यक्ष अशोक शेरमल जैन के मार्गदर्शन में मोंडा मार्केट डिवीजन में दिवाली स्नेह मिलन का आयोजन किया। मंत्री तलसानी श्रीनिवास यादव ने मुख्य अतिथि के रूप में भाग लिया और बीआरएस सरकार को निरंतर समर्थन देने के लिए ज्वेलर्स एसोसिएशन को धन्यवाद दिया।
आज व्यक्तिगत पार्टी की सत्ता हासिल करने के लिए कदम उठाना ठीक नहीं है। अमीरपेट में टीडीपी संस्थापक और पूर्व मुख्यमंत्री एनटीआर की प्रतिमा स्थापित की जाएगी। तलसानी श्रीनिवास यादव का वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में लगाया गया पौधा आज एक पेड़ बन गया है। जिन महानुभावों ने मुझे राजनीतिक जीवन का आशीर्वाद दिया, वे एनटीआर को कभी नहीं भूले।
मेडचल निर्वाचन क्षेत्र से एक बार फिर सत्तारूढ़ दल से चुनाव लड़ रहे मंत्री मल्ला रेड्डी खेलों के साथ प्रचार कर रहे हैं। चुनाव प्रचार के तहत पीरजादीगुड़ा नगर निगम में आयोजित रोड शो में शामिल हुए मल्ला रेड्डी ने डांस कर मतदाताओं को प्रभावित किया।
मंत्री मल्ला रेड्डी मेडचल निर्वाचन क्षेत्र में शोर मचा रहे हैं। मेडचल निर्वाचन क्षेत्र के लिए बीआरएस पार्टी के उम्मीदवार के रूप में चुनावी मैदान में उतरे मल्ला रेड्डी आक्रामक तरीके से चुनाव प्रचार में आगे बढ़ रहे हैं। मंत्री मल्ला रेड्डी जहां भी जाते हैं, मतदाताओं को अपना मानकर लोगों में जोश भर रहे हैं।
मेडचल निर्वाचन क्षेत्र, जो हैदराबाद शहर का उपनगर है, जिलों का पुनर्वितरण में मेडचल और मलकाजगिरी जिले के अंतर्गत चला गया है। वर्तमान में यह निर्वाचन क्षेत्र बोडुप्पल, पीरजादीगुड़ा, जवाहर नगर कॉरपोरेट्स, नागाराम, घटकेसर, मेडचल, गुंडला पोचमपल्ली, तुम्मुकुंटा, दम्मईगुड़ा, पोचारम नगरपालिकाओं में फैला हुआ है।
कुतुबुल्लापुर के बीजेपी प्रत्याशी कुना श्रीशैलम गौड़ जीडी मेटला 132 डिवीजन में बीजेपी द्वारा आयोजित नुक्कड़ सभा में शामिल हुए। उन्होंने मतदाताओं से अनुरोध किया है वे इस चुनाव में कमल के फूल के निशान पर वोट करें और उन्हें जिताएं।
जीडी मेटला की कई बस्तियों से नुक्कड़ सभा में बड़ी संख्या में लोग शामिल हुए और बीजेपी का समर्थन किया। उन्होंने मतदाताओं से इस महीने की 30 तारीख को होने वाले चुनाव में कमल के फूल के निशान पर वोट करने का अनुरोध किया। कार्यक्रम में भाजपा के पूर्व प्रदेश उपाध्यक्ष डॉक्टर एस मल्ला रेड्डी, जिला अध्यक्ष पन्नाला हरीश रेड्डी, मंडल अध्यक्ष, नेता, कार्यकर्ता और बड़े पैमाने पर लोगों ने भाग लिया।
एआईएमआईएम मुखिया एवं सांसद असदुद्दीन ओवैसी ने जुबली हिल्स क्षेत्र में चुनावी प्रचार अभियान में भाग लिया। इस दौरान उन्होंने कहा वह लोगों की समस्याओं का समाधान करने के भरसक प्रयास करते रहेंगे।
कहा, किसी के खिलाफ गलत प्रचार करना छोड़ दें। उत्तर प्रदेश में कांग्रेस ने 402 स्थानों पर चुनाव लड़ा था, लेकिन सिर्फ एक ही सीट पर जीत हासिल कर सकी। उन्होंने पूछा, क्या कांग्रेस ने उस समय किसी के साथ कोई डील की थी जो उसे करारी हार का सामना करना पड़ा?
जुबली हिल्स की आवाम की खिदमत कर सकता है, जिसकी काम का एक रिकॉर्ड है शेखपेट में, वो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का उम्मीदवार राशिद फराज है। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप 30 नवंबर के दिन अपना एक एक वोट राशिद फराज के हक में इस्तेमाल करिए। पतंग के निशान पर वोट डालकर आप जुबली हिल्स में एक नए एमएलए को लेकर आइए। ना मागंटी को आपने दस, दस साल का मौका दिया, वो कुछ नहीं किए, 10 साल को उन्होंने बर्बाद कर दिया। अब कांग्रेस आई है तो कांग्रेस में तो इनके जो राहुल गांधी हैं, बेचारों को ऐसा लगता है कि उनको भूलने की आदत है, बहुत जल्दी भूल जाते हैं उन्होंने। इलेक्शन में यहां पर Telangana में बोल दिए कि असदुद्दीन ओवैसी त्रिपुरा में इलेक्शन लड़े, आसाम में जाके लड़े। मेरे को आसाम के लोग जो मेरे को बरसों से बुला रहे, उन्होंने अपने आसामी अंदाज से बोले, अरे भाई अभी तो तुम आ जाओ ना, त्रिपुरा में जिंदगी में नहीं गया, मगर इनको एक ही डर है, जैसा मौलाना ने कहा, पूरे पार्लियामेंट में 540 एमपी हैं, 540 एमपी है, मगर किससे डर है उनको? हैदराबाद की शेरवानी से। ना इनसे, ना कोई खा के ना पी के। अच्छा, जिसके पास घर में कोई नहीं है उससे क्या वास्ता मेरा, उन्होंने अलोन है। आप तमाम मेरे साथ है, अल्लाह मेरे साथ है। और राहुल गांधी मीडिया को बोल रहे हैं कि हमारे दरवाजे बंद हैं असदुद्दीन ओवैसी के लिए। राहुल गांधी अल्लाह का दरवाजा हमारे लिए काफी है, और वो जो सुनहरी जालियां है ना, वो हमारे लिए काफी है। तुम देखते भी नहीं तुम्हारी तरफ, वो सब्ज गुंबद का मकी की तरफ देख लिए वो काफी है, उनका सदका हमको मिलता।
मंत्री बीआरएस कार्यकारी अध्यक्ष केटीआर ने कहा, टीपीसीसी अध्यक्ष रेवंत रेड्डी और शबीर अली बिजली को लेकर गलत प्रचार कर रहे हैं। केटीआर ने कामारेड्डी में चुनाव प्रचार में हिस्सा लिया। कांग्रेस शासनकाल में बिजली की समस्या से सभी वाकिफ है।
Telangana में कहाँ है 24 घंटे बिजली, वे पूछ रहे हैं। अगर कामारेड्डी से चुनाव लड़ रहे रेवंत रेड्डी बिजली के तार पकड़ते हैं तो क्या करंट आता है या चुराकल ने कहा कि उसे मालूम होगा बीआरएस की सत्ता में आने पर बिजली की समस्या दूर हो जाएगी, इसलिए हमने चावल की खेती बढ़ाई है। Telangana में लागू की जा रही कल्याणकारी योजनाएं देश के लिए अनुकरणीय है। केसीआर तीसरी बार मुख्यमंत्री बन रहे हैं और यह चुनाव जीतने के बाद नई पेंशन और नए राशन कार्ड दिए जाएंगे। प्रधानमंत्री मोदी और कांग्रेस नेता राहुल गांधी को Telangana से कोई प्यार नहीं है। कांग्रेस के लोग इस बात से नाराज थे, वे धरनी को उठाकर पटवारी प्रणाली लाने की।
गृह मंत्री महमूद अली ने मुस्लिमों को धोखा देने के लिए कांग्रेस और बीजेपी पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने स्पष्ट किया, बीआरएस हर तरह से अल्पसंख्यकों के साथ खड़ा है। कैंट विधानसभा क्षेत्र के विकास के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए दिवंगत विधायक सायना की प्रशंसा की गई।
गृह मंत्री महमूद अली ने विश्वास जताया, छावनी के सभी लोग कारू का समर्थन कर रहे हैं। गृह मंत्री महमूद अली ने सिकंदराबाद छावनी निर्वाचन क्षेत्र के बोइनपल्ली Telangana गार्डन में आयोजित मुस्लिम अल्पसंख्यकों की आध्यात्मिक बैठक का दौरा किया। अल्पसंख्यकों को निर्देशित किया गया, सभी मुसलमानों को सीएम केसीआर के साथ रहने की सलाह दी जाती है।
मंत्री तलसानी श्रीनिवास यादव ने कहा, गरीबों के अपने घर के सपनों को पूरा करने का श्रेय Telangana सरकार को है। सनत नगर निर्वाचन क्षेत्र बीआरएस पार्टी के विधायक उम्मीदवार और मंत्री तलसानी श्रीनिवास यादव ने बंसीलाल पेट डिवीजन में प्रचार किया। उन्होंने कहा, पिछली सरकारों ने मकान निर्माण के लिए नाम मात्र की वित्तीय सहायता दी थी।
मंत्री तलसानी श्रीनिवास यादव ने कहा कि केसीआर एक बड़े दिल वाले राजा हैं जो गरीबों की दुर्दशा जानते हैं। उन्होंने कहा कि गरीबों को सुविधाओं से युक्त डबल बेडरूम मकान निशुल्क एवं निष्पक्ष उपलब्ध कराए गए हैं। उन्होंने कहा कि Telangana राज्य सरकार ने शहर के हर घर में प्रति माह बीस हजार लीटर तक मुफ्त पीने का पानी उपलब्ध कराने के लिए बीआरएस सरकार में गरीबों और मध्यम वर्ग के लोगों के लिए बहुत अच्छा काम किया है। विकास और कल्याण कार्यक्रम केवल बीआरएस के साथ लागू किए गए हैं। उन्होंने लोगों से कार चुनाव चिन्ह के लिए वोट देकर उन्हें हैट्रिक रिंग में खड़ा करने के लिए कहा।
एलबी नगर से कांग्रेस विधायक प्रत्याशी मधु याशिकी गौड़ ने सीईओ विकास राज्य से मुलाकात की। उन्होंने अपने घर पर देर रात पुलिस की छापेमारी की शिकायत की।
मधु याशिकी गौड़ ने कहा, एलबी नगर में पुलिस विधायक सुधीर रेड्डी के लिए सहयोगी के रूप में काम कर रही है। कम से कम उन्होंने बिना किसी वारंट के आधी रात में घरों और कार्यालयों पर हमला किया और उन्हें आतंकित किया। जब चुनाव संहिता है तो किसी भी अधिकारी को चुनाव आयोग के दायरे में ही काम करना चाहिए। इसकी शिकायत जिला कलेक्टर और रिटर्निंग ऑफिसर से की गई, लेकिन उस पर ध्यान नहीं दिया गया। मैं पूर्व सांसद हूं और चार बार चुनाव लड़ चुका हूं। ऐसी घटनाएं पहले कभी नहीं हुई। तलाशी के बाद भी वनस्थलीपुरम एसीपी भीम रेड्डी और हयात नगर सीआई वेंकटेश्वरलू के खिलाफ कार्रवाई की जानी चाहिए। उन्होंने कहा कि पुलिस मुख्यमंत्री और विधायकों के दबाव में काम कर रही है। इसकी शिकायत ईसीआई और डीजीपी से की जाएगी। उन्होंने कहा कि प्रदेश में कांग्रेस फल फूल रही है।
मेडचल से बीजेपी विधायक उम्मीदवार एनुगु सुदर्शन रेड्डी तेजी से प्रचार कर रहे हैं। विधायक उम्मीदवार एनुगु सुदर्शन रेड्डी ने कहा है कि वे निश्चित रूप से मेडचल निर्वाचन क्षेत्र में भाजपा का झंडा फहराएंगे।
उन्होंने पोचाराम नगर पालिका के तहत इस्माइल खान गुड़ा, यन्नमपेट, अन्नोजीगुड़ा, राजीव गृह कल्पा और अन्य कॉलोनियों में अभियान चलाया। मेडचल बीजेपी उम्मीदवार एनुगु सुदर्शन रेड्डी ने कहा कि 2014 में सत्ता में आने के बाद से बीआरएस पार्टी ने राज्य के कई लोगों के लिए कुछ नहीं किया है। उन्होंने कहा कि दलितों को तीन एकड़ जमीन, बेरोजगारी भत्ता, दलित मुख्यमंत्री और घरेलू नौकरियां जैसे सभी वादे कुचल दिए गए। उन्होंने कहा कि बीजेपी Telangana राज्य में सत्ता में आएगी और मेडचल निर्वाचन क्षेत्र की हर समस्या का समाधान करेगी।
पीसीसी महासचिव नरसा रेड्डी भूपति रेड्डी ने रिटर्निंग ऑफिसर से शिकायत की। कुतुबुल्लापुर कांग्रेस नेता चुनाव प्रचार के लिए Telangana आंदोलन के दौरान खुद को बलिदान करने वाले कार्यकर्ताओं की फ्लैक्सी तस्वीरों के इस्तेमाल पर नाराज थे।
हार्डिंग्स कैप्शन के साथ Telangana कांग्रेस के बतका नियादू, जिसने कुतुबुल्लापुर निर्वाचन क्षेत्र के गांधी मैसम्मा और बहादुरपल्ली इलाकों में रात रात भर कार्यकर्ताओं की बलि चढ़ा दी। इस मामले में पीसीसी महासचिव नरसा रेड्डी और कुतुबुल्लापुर कांग्रेस उम्मीदवार हनुमंत रेड्डी ने भी अपना गुस्सा जाहिर किया। भूपति रेड्डी ने रिटर्निंग ऑफिस में चुनाव अधिकारी पुलिस सैदू के पास लिखित शिकायत दर्ज कराई।
कोलन हनुमंत रेड्डी ने न केवल प्रचार के लिए बदनाम कार्यकर्ताओं का इस्तेमाल करने, बल्कि कांग्रेस पार्टी को निशाना बनाने पर भी गहरी नाराजगी व्यक्त की है। चुनाव अधिकारियों ने तुरंत प्रतिक्रिया दी और फ्लेक्सी लगाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग की।
महेश्वरम कांग्रेस प्रत्याशी के एल आर ने कहा, Telangana राज्य बनने के बावजूद बेरोजगार युवाओं को न्याय नहीं मिला। इस निर्वाचन क्षेत्र में ऐसे कई लोग हैं जो महबूब नगर से पलायन कर गए।
उन्होंने कहा कि वे कांग्रेस का पक्ष ले रहे हैं। केएलआर ने रूबरू के दौरान कांग्रेस की सरकार बनाने पर मंत्री सबिता इंदिरा रेड्डी के भ्रष्टाचार को बाहर निकाला जाएगा और जेल भेजा जाएगा।
ए के एस यूनिवर्सिटी के Telangana प्रभारी सांबाशिव यादव ने कहा, कृषि शिक्षा की लोकप्रियता दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। विश्वविद्यालय के Telangana प्रभारी सांबाशिव यादव ने कहा, ए के एस विश्वविद्यालय कम शुल्क पर बिना दान के कृषि पाठ्यक्रम प्रदान करता है।
एकेएस यूनिवर्सिटी Telangana के प्रभारी सांबा शिवा यादव ने कहा, हम दिन ब दिन कृषि और कृषि शिक्षा की बढ़ती लोकप्रियता देख रहे हैं। हाई स्कूल और कॉलेज एग्रीकल्चर बीएससी कोर्स संचालित कर रहे हैं। उनमें से आईसीएआर से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय में बहुत कम सीटें हैं और फीस अधिक है।
भाजपा नेता ईटेला राजेंद्र ने एलबी नगर विधानसभा क्षेत्र के उम्मीदवार सामा रंगारेड्डी के समर्थन में चुनावी प्रचार में भाग लिया। इस दौरान पनामा गोदाम, लाल टैंक, एनजीओ कॉलोनी, एसगेडी नगर, वैदेही नगर, हनुमान मंदिर, साहब नगर तक रोड शो में लोगों से रूबरू होते हुए प्रचार किया। नुक्कड़ सभा में लोगों को संबोधित किया।
उन्होंने कहा, उन्हें प्रचार समिति का अध्यक्ष बनाए जाने के बाद पीएम मोदी की सभा एलबी स्टेडियम में आयोजित की गई। चुनाव में सफलता मिलने पर बीजेपी का मुख्यमंत्री बनेगा, जो आपके हाथ में है। मैंने अब तक हार नहीं मानी। अगर आप कड़ी मेहनत करते हैं और लोगों पर विश्वास करते हैं तो कुछ भी असंभव नहीं है। उन्होंने राज्य सरकार की असफलता को लेकर टिप्पणी की। केसीआर के कार्यकाल में शी टीम्स और सीसी कैमरों की निगरानी होने के बावजूद नंदनवन में बच्ची के साथ दुष्कर्म होता है तो कोई प्रतिक्रिया नहीं मिलती या कारगर कार्रवाई नहीं की जाती। एलबी नगर पुलिस स्टेशन क्षेत्र में महिला के साथ पुलिस द्वारा बर्बरता देखी गई। जिस पुलिस को महिला की सुरक्षा करनी होती है, उसी पुलिस ने उस महिला की पिटाई कर दी। उन्होंने कहा, भूमि रजिस्ट्रेशन बिना एक रुपया खर्च किए हो जाता था। कई लोगों को डबल बेडरूम का घर उपलब्ध नहीं हुआ। केसीआर की तरह पीएम मोदी का कोई बेटा, दामाद या बेटी नहीं है। देश की समस्त जनता उनका परिवार है। राज्य में विकास हेतु केंद्र द्वारा फंड दिया जाता है। केंद्र सरकार ने महिला संघ भवनों, नगर निगम भवनों और ग्राम पंचायत भवनों के निर्माण के लिए पैसा दिया है, लेकिन नाम केसीआर को दिया गया है।